हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले फर्स्ट टेस्ट मैच के बारे में जो कि होने वाला है वेस्ट इंडीज और इंडिया इन दो टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच शाम को साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा, वेन्यू होने वाला है विंडसर पार्क डोमिनिका, ठीक है। तो दो टेस्ट मैचेस की ये सीरीज है। फर्स्ट टेस्ट मैच आपको शाम को साढ़े सात बजे स्टार्ट होता हुआ दिखेगा। Obviously Indian team world TC final खेल के आई है, बट बैक टू बैक दो वर्ल्ड टीसी फाइनल्स खेले हैं, तो अच्छा टेस्ट क्रिकेट खेला है, बहुत अच्छा टेस्ट क्रिकेट खेला है। Other end West Indies struggle कर रही है, अभी just recently ODI world cup से डिस्क्वालीफाई हुई है, क्वालिफाई नहीं कर पाई है, तो एक बड़ा ब्लो है, ठीक है, उनके लिए। और हाँ, टेस्ट क्रिकेट टेस्ट टीम थोड़ी अलग है, वेस्ट इंडीज़ की अच्छी टीम है, खराब टीम नहीं कह सकते हो, तो एक अच्छा मैच होता हुआ दिखेगा। हम लोग डिटेल में बात करेंगे हर प्लेयर के बारे में, पिच के बारे में, पिच कैसे होने वाली है और किस प्लेयर को लेना है, किस प्लेयर को ड्रॉप करना है, तो वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना। बढ़ते आगे बात करते सबसे पहले हम लोग पिच रिपोर्ट के बारे में, ठीक है। तो पिच रिपोर्ट की अगर हम लोग बात करें तो जैसा रिपोर्ट मिला है, जो न्यूज आ रही है कि पिच पे ना क्रैक्स है, ठीक है, पिच पे क्रैक्स है, तो उसकी वजह से ना स्पिनर्स को हेल्प मिलने वाला है, ठीक है। और इंडियन कैप्टन ने भी बता दिया है कि दो स्पिनर्स के साथ इंडियन टीम खेलने वाली है, तो there is a high chance कि जड्डू और अश्विन ही खेले, तो ये दो स्पिनर्स मोस्ट लाइकली आपको खेलते हुए दिखने चाहिए, ठीक है। बाकी बारिश के भी चांसेस है, तो वो नोट करके चलना। मुझे लग रहा है कि आ, कल पूरे दिन बारिश हुई है, तो वो इशू रहेगा कि आपको कुछ दिन बारिश आती हुई दिख सकती है, थोड़ा टाइम बारिश आ सकती है, तो ये नोट करके चलोगे, ठीक है। अब यहाँ पे लास्ट इंटरनेशनल मैच हुआ था 2017 में। वैसे इंडिया ने यहाँ पे सिर्फ एक इंटरनेशनल मैच खेला है, टेस्ट मैच खेला है, बहुत पुराना, एक 2011 में खेला था। तो यहाँ पे इंडिया ने कुछ ज़्यादा क्रिकेट नहीं खेला, उस टाइम पे राहुल द्रविड़ हुआ करते थे, ठीक है। तो पाकिस्तान ने पे 376 बनाए थे लास्ट मैच में और वेस्ट इंडीज ने 247 बनाए। पाकिस्तान ने 174 बना के मैच को डिक्लेयर किया और फिर वेस्ट इंडीज ने 202 पे वेस्ट इंडीज ऑल आउट हो गई थी। स्पिनर्स की बात करें तो स्पिनर्स को करीबन मिली थी अठारह विकेट, पेसर्स की बात करें पेसर्स को मिली थी करीबन 20 विकेट्स। बट यहाँ पे हिस्ट्री रही कि यहाँ पे स्पिनर्स को ज़्यादा विकेट्स मिले एज कंपेयर टू पेसर्स, यहाँ पे स्पिनर्स को हेल्प मिलता है, विकेट्स मिलती है, तो ये थोड़ा सा नोट करके चलोगे, ठीक है। और ये इस तरीके से ग्राउंड है और इस तरीके की कुछ यहाँ पे पिच रहती है। बढ़ते आगे बात करते हैं इंडिया के बारे में, तो ये प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन इंडिया की, जिसमें से टॉप फोर टॉप फाइव तो कंफर्म्ड है कि रोहित के साथ जायसवाल ओपन करने वाली है, यशस्वी जायसवाल डेब्यू करेंगे और रोहित के साथ ओपन करेंगे। और न्यूज ऐसी आ रही है कि शुभमन गिल ने खुद राहुल द्रविड़ को कहा कि वो अपने करियर में ज़्यादा करके वन डाउन बैटिंग करी हुई है, तो वन डाउन बैटिंग करना चाहते हैं, तो वो वन डाउन बैटिंग करेंगे, जायसवाल नंबर आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। तो एक लेफ्ट हैंड राइट हैंड का कॉम्बिनेशन आपको टॉप ऑर्डर में मिल जाएगा एज अ ओपनर। फिर बाकी विराट कोहली नंबर चार, अजिंक्य रहाणे नंबर पाँच, तो ये तो फिक्स्ड पोजीशन है, ठीक है। बट उसके बाद के एस भरत, क्या के एस भरत खेलेंगे? अगर के एस भरत खेलेंगे तो के एस भरत आएंगे सात पे, जडेजा आएंगे छः पे, ये नोट करके चलना। क्या के एस भरत की जगह पे ईशान खेलेंगे, ये भी देखने लायक बनेगा। बाकी फिर अश्विन, तो दो स्पिनर्स हो गए आपके, और मोहम्मद सिराज और जयदेव उनादकट मोस्ट लाइकली खेलेंगे। शार्दुल ठाकुर और मेरे हिसाब से मुकेश कुमार, इन दोनों में से कोई आपको एक खेलता हुआ दिखना चाहिए, ठीक है। बढ़ते आगे बात करते हैं स्टैट्स के बारे में तो Shubman Gill obviously world TC final में खेले बट कुछ खास नहीं कर पाए। बट सबको पता है कि कितने बढ़िया टैलेंट है और इंडियन टीम के फ्यूचर है, बहुत अच्छा कर सकते हैं। रोहित शर्मा ने 15 और 43 बनाए थे वर्ल्ड टीसी फाइनल में और 43 की अच्छी पारी खेली थी बट हाँ बहुत रन नहीं कर पाए थे। बट पिछले साल वर्ल्ड टीसी में उन्होंने बहुत ज़बरदस्त किया था तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। जायसवाल डेब्यू करेंगे। फर्स्ट क्लास क्रिकेट में 15 मैचेस में 80 का एवरेज इनका बनता है, 80 का एवरेज। आईपीएल तो आपको पता है कि नेक्स्ट लेवल खेल के आ रहे हैं आई थिंक, तो ये नोट करके चलोगे। विराट कोहली 14 और 49 बनाए थे इन्होंने वर्ल्ड टीसी फाइनल में, इनका फॉर्म भी तगड़ा रहा है। अजिंक्य रहाणे 89 और 46 बनाए थे अपने कमबैक पे और अभी इनको वाइस कैप्टन भी बना दिया गया, पता नहीं क्यों बना बट बना दिया गया, ठीक है। के एस भरत स्ट्रगल कर रहे हैं तो ये थोड़ा नोट करके चलोगे। बाकी विकेट कीपिंग से भी आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। जड्डू इंपॉर्टेंट पिक है, इन्होंने चार विकेट निकलती वर्ल्ड टीसी फाइनल में, प्लस फोर्टी की पारी भी खेली थी और यहाँ पे और भी इफेक्टिव रहेंगे, ठीक है। अश्विन को वर्ल्ड टीसी फाइनल खेलने का मौका नहीं मिला था बट ऐसे पिचेस पे जहाँ पे स्पिनर्स को हेल्प मिलता है इनका रोल रहेगा और ये वन ट्वेंटी फाइव फोर की पारी इन्होंने वेस्ट इंडीज में ही खेली हुई है तो ये भी नोट करके चलोगे, ठीक है। फिर बढ़ते आगे बात करते हैं शार्दुल ठाकुर वर्ल्ड टीसी में खेले थे, 51 रन की पारी खेली थी पहले इनिंग में और दो विकेट भी निकाले थे। सेकंड इनिंग में विकेट भी नहीं मिला और जीरो पे आउट भी हो गए थे, ठीक है। बट इंपॉर्टेंट पिक है because batting plus bowling दोनों देते हैं। मुकेश कुमार ये भी एक अच्छे प्लेयर है, डेब्यू कर करते हुए शायद से दिख जाए। इन्होंने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में अच्छा किया, इस साल आईपीएल में भी खेलते हुए दिखे और आपको तीनों फॉर्मेट में आपको खेलते हुए दिखने वाले इंडिया के लिए वेस्ट इंडीज टूर पे, तो ये नोट करोगे। मोहम्मद सिराज का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, पांच विकेट इन्होंने वर्ल्ड टीसी में भी निकाली थी, बहुत तगड़े फॉर्म में है, तो इंडिया की मेन पेसर्स रहेंगे, ठीक है। बेंच पे अक्षर पटेल खेलने के बहुत कम चांसेस खेलते हैं, तो इंपॉर्टेंट पिक है बट खेलेंगे नहीं मेरे हिसाब से। ईशान किशन और भरत दोनों में से कोई एक खेलेगा, मोस्टली केस भरत ही खेलेंगे बट अगर ईशान खेलेंगे तो ऑब्वियसली वो डेब्यू करेंगे। उनादकट हाँ ये खेलते हुए दिख सकते हैं, दो टेस्ट मैचेस में तीन विकेट निकाली इंडिया के लिए बट डोमेस्टिक में बहुत तगड़े फॉर्म से आ रहे हैं और प्रैक्टिस मैच में उन्होंने विराट कोहली को आउट भी किया था, तो ये नोट करके चलना, ठीक है। ऋतुराज गायकवाड़ अच्छे स्टैट्स इनके फर्स्ट क्लास क्रिकेट में बट मुझे मुझे लगता है कि खेलने के चांसेस इस मैच में तो बहुत कम है। नवदीप सैनी केंट I think एक काउंटी का मैच खेल गया जहाँ पे इन्होंने एक विकेट निकाला था, ठीक है, तो बट मुझे लगता है खेलने के चांसेस इनके भी कम रहेंगे। दो टेस्ट मैच ऑलरेडी खेल चुके हैं इंडिया के लिए जहाँ पे चार ही विकेट मिली है बट इनके पास पेस है तो ये इफेक्टिव साबित हो सकते हैं अगर ये खेलते हैं तो, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं हम लोग वेस्ट इंडीज की, तो इस तरीके से इनकी कुछ इनकी प्लेइंग इलेवन रहनी चाहिए। क्रेग ब्रेथवेट इनके कैप्टन प्लस टेगनारायण चंद्रपॉल जो शिवनारायण चंद्रपॉल के बेटे हैं, ये दोनों मुझे लगता है ओपन करते हैं और मोस्टली ओपन ही करेंगे, ठीक है। वन डाउन इनके लिए बैटिंग करेंगे रेमन रिपर, फिर जर्मन ब्लैकवुड, then Alick Athanaze, ये आपको खेलते हुए दिख सकते हैं because Roston Chase को ड्रॉप कर दिया इन लोगों ने और ये थोड़ा ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी कर लेते हैं। जोशुदा सिल्वा विकेट कीपिंग करेंगे, अच्छे फॉर्म में है, होल्डर इनके पास है ऑलराउंडर। रकीम कॉर्नवल का डेब्यू मतलब सॉरी रिटर्न आ रहे हैं। आई थिंक बीस बाईस महीने के बाद इनको टेस्ट क्रिकेट में फिर से सिलेक्ट किया बिकॉज इन्होंने डोमेस्टिक में बहुत अच्छा किया हुआ है। हम लोग स्टैट्स के ऊपर बात करेंगे, बट अच्छे प्लेयर है बिकॉज बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देते हैं। Then Alzarri Joseph, then Kemar Roach और इनके left arm orthodox spinner Jomel Warrican, मुझे लगता है ये खेलते हुए दिख सकते हैं। अगर जोमेल ओरिकन को टीम नहीं खिलाती है तो आपको शैनन गैब्रियल खेलते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। बढ़ते आगे बात करते हैं इनके स्टैट्स के बारे में। तो क्रेग ब्रेथवेट, क्या इनका रिसेंट फॉर्म रहा है? तो रिसेंट अगर मैचेस देखोगे तो एक 182 की पारी जरूर इनकी आई है, बट उसके बाद इनके रन नहीं बने हैं, तो ये नोट करना। बट हाँ, ये भी थोड़ा ब्रेक स्पिन बॉलिंग कर लेते हैं। टेस्ट मैच के लिए एकदम परफेक्ट प्लेयर है, बहुत अच्छे प्लेयर है, कंसिस्टेंटली रन भी बनाते हैं, बट पिछले कुछ मैचेस अच्छे नहीं रहे हैं। टेगेनारायण चंद्रपॉल, पिछले कुछ मैचेस देखो 83, 4 run, 22 run, 83 run, 83 not out run, तो अच्छे प्लेयर रहे अपने करियर के स्टार्ट में, इन्होंने बहुत इंप्रेस किया। 45 का एवरेज रह चुका है, डबल हंड्रेड भी लगा चुके हैं, तो क्वालिटी प्लेयर है और वही टैलेंट दिखता है जो इनके पिताजी में दिखा करता था शिवनारायण चंद्रपॉल में। रेमन रिपर डिसेंट प्लेयर है, ठीक है, अभी वन डाउन बैटिंग कर रहे हैं। सडनली ये थोड़े से टी ट्वेंटी फ्लेवर के प्लेयर माने जाते थे, ठीक है, स्टार्टिंग में, बट अभी ये सडनली टेस्ट क्रिकेट में अच्छे खेलने लगे और वन डाउन बैटिंग भी इनको दिया जा रहा है। बॉलिंग उतनी कर नहीं रहे, बॉलिंग करते हैं बट बॉलिंग उतनी मिली नहीं है, तो ये नोट करके चलना। बाकी जर्मन ब्लैकवुड है, बहुत टाइम से वेस्ट इंडीज के लिए सिर्फ टेस्ट क्रिकेट ही खेलते हैं। करेक्ट ब्रेथवेट, जर्मन ब्लैकवुड इनके टेस्ट स्पेशलिस्ट है। ब्रेथवेट सॉरी ब्लैकवुड के वैसे स्टार्ट बहुत इंप्रेसिव नहीं है, मोस्टली सेकंड इनिंग में रन बनाना बनाने के लिए जाने जाते हैं, बट थोड़ा स्ट्रगल किया जरूर है। हाँ, पिछले कुछ इनिंग्स में लाइक 80 और 68 की पारियां खेली इन्होंने। अली कथानजे डेब्यू कर सकते हैं, अच्छा करके 85, 45, 59, 27, तो इनका नोट करके चलना। Holder again very important pick, recently ODI world cup खेला, वहाँ पे अच्छा करके आ रहे हैं। बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों दोनों से बहुत इंपॉर्टेंट पिक ये रहने वाले हैं। जो तो जोसुदा सिल्वा रिसेंटली उन्होंने बांग्लादेश ए के सामने वेस्ट इंडीज ए के और से क्रिकेट खेला, जहाँ पे कुछ टेस्ट मैचेस खेले, वहाँ पे 77, 47 not out, 47 not out, 82, 47, तो अच्छे रन बनाए हैं, प्लस विकेट कीपिंग भी अच्छा कर लेते हैं और ये भी मोस्टली टेस्ट क्रिकेट खेलते हैं वेस्ट इंडीज के लिए। रकीम कॉर्नवॉल, अब इनका कमबैक देखो क्यों हुआ है, ठीक है, क्यों हुआ है, तो स्टैट्स इतने जबरदस्त है ना, इसी वजह से हुआ है। 5 विकेट, फिर 85 5 विकेट, फिर यहाँ पे 67 रन, फिर यहाँ पे 7 रन प्लस 6 विकेट्स, यहाँ पे 5 विकेट्स, यहाँ पे 4 विकेट्स, यहाँ पे 2 विकेट्स, यहाँ पे 4 विकेट्स, यहाँ पे 4 विकेट्स। तो बॉलिंग में बहुत इन्होंने इंप्रेस किया। और ब्रेक स्पिन बॉलिंग करते अच्छे स्पिनर है और यहाँ पे स्पिनर को हेल्प मिलेगा तो एक इंपॉर्टेंट पिक ये रहेंगे। अल्जारी जोसेफ की बात करें तो डिसेंट इनका फॉर्म रहा है, अच्छे पेस के साथ बॉलिंग करते हैं ऑब्वियसली और थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं। केमार रोच के पिछले कुछ टेस्ट मैचेस देखोगे तो अच्छा करके आए, डिसेंट परफॉर्मेंस देके आए हैं, कितना हेल्प यहाँ पे मिलेगा वो भी देखने लायक बनेगा। और स्विंग मिलता है तो एक इंपॉर्टेंट पिक है, अदरवाइज फिर ये भी थोड़ा सा उतने इफेक्टिव रहते नहीं अगर पिच में इनके पास कुछ हेल्प मिलता नहीं है तो। जोमेल ओरिकन एक अच्छे पिक रहेंगे, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, पिछले कुछ मैचेस में विकेट्स भी है और इंडियन राइट हैंड बैटर्स को परेशान भी करेंगे। शैनन गैब्रियल एक अच्छे पेसर है, अच्छा इनके पास पेस है, अगर जोमेल ओरिकन नहीं खेलते तो ये आपको खेलते हुए दिखेंगे। कर्क मैकेंजी एक लेफ्ट हैंड बैटर है, बट मोस्ट लाइकली मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे, ठीक है। बढ़ते आगे बात करते हैं अब हम लोग हेड टू हेड स्टैट्स के बारे में। तो जब वेस्ट इंडीज में मैचेस होते हैं, ठीक है, जब वेस्ट इंडीज में मैचेस होते हैं तो दोनों टीमों के बीच में क्या होता है, तो ऑब्वियसली पिछले 21 सालों में वेस्ट इंडीज ने कोई भी टेस्ट मैच इंडिया के अगेंस्ट नहीं जीता है पिछले 21 सालों में, ठीक है। तो इंडिया की ओर से अजिंक्य रहाणे ने छह मैचेस खेले वेस्ट इंडीज में, जहाँ पे हंड्रेड का इनका एवरेज बनता है वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट, हंड्रेड का एवरेज, ठीक है। विराट कोहली का थर्टी फाइव का ही एवरेज है, तो थोड़ा वेस्ट इंडीज में इनका एवरेज कम है, एक्चुअली बहुत होना चाहिए बट कम है। अश्विन का फिफ्टी एट का एवरेज है, एक सौ अठारह का हाईएस्ट स्कोर है। जडेजा का पे ट्वेंटी फोर का एवरेज रहा है, तो उतना अच्छा किया नहीं जड्डू ने। और रोहित ने लास्ट टाइम 2016 में वेस्ट इंडीज में टेस्ट क्रिकेट खेला था, तब रोहित उतना टेस्ट क्रिकेट खेल भी नहीं रहे थे, बट तब इसलिए उतने उतने इंप्रेसिव आपको स्टैट्स नहीं मिलेंगे। बट आपको first time Rohit Sharma open करते दिखेंगे वेस्ट इंडीज में टेस्ट क्रिकेट में, तो एक इंपॉर्टेंट पीक है। अश्विन को यहाँ पे फोर मैच में सेवनटीन विकेट्स मिली, जड्डू को थ्री मैच में नाइन विकेट्स मिली है। अब बात करते हैं वेस्ट इंडीज का, तो होल्डर ने यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स के एवरेज के साथ सबसे ज्यादा रन बनाए वेस्ट इंडीज की ओर से। फिर क्रेग ब्रेथवेट का सिर्फ ट्वेंटी टू का एवरेज है, जर्मन ब्लैकवुड का सिर्फ ट्वेंटी सिक्स का एवरेज है, एंड then Cornwall ने एक मैच खेला जहाँ पे सिर्फ पंद्रह रन बनाए। विकेट्स में केमार रोच का पे दो मैच में नाइन विकेट्स मिली इंडिया के सामने, गैब्रियल को छह मैच में नाइन विकेट्स है, होल्डर को छह मैच में नाइन विकेट्स है, कॉर्नवॉल को एक मैच में तीन विकेट्स है, एंड then Alzarri Joseph को एक मैच में तीन विकेट्स मिली हुई है इंडिया के अगेंस्ट। ओके, तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले एक्सचेंज 22 की, ठीक है। तो देखते हैं कि इस मैच में किस प्लेयर को हम लोग बाय या फिर सेल कर सकते हैं। उससे पहले देखते हैं कि सीरीज वाइज भी आया हुआ है कि नहीं। वुमेन्स एशेज का आया हुआ है सीरीज वनडे का, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, बट फॉर now हम लोग सिर्फ इस मैच को कवर करते हैं, वेस्ट इंडीज वर्सेस इंडिया वाले मैच को, ठीक है। तो टेस्ट मैच है, किस प्लेयर को बाय या फिर सेल कर सकते हैं देखते हैं। पिच रिपोर्ट बहुत मैटर करता है, अभी भी क्लैरिटी नहीं पिच को लेके, जितना मुझे पता चला उतना मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। बट टॉस के टाइम पे हमें प्रॉपर आइडिया हो जाएगी कि पिच किस तरीके से खेलने वाली है, तो किस प्लेयर को बाय या फिर सेल हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। पहले मुझे न्यूज़ से पता चल रहा है कि थोड़ा स्पिनर स्पिन ट्रैक हो सकता है जहाँ पे स्पिनर्स को हेल्प मिल सकता है। तो जड्डू और Ashwin could be the good choices, but already इनका बाय रेट बहुत हाई है, हंड्रेड रुपीज़ बाय रेट है जड्डू का, एटी एट रुपीज़ बाय रेट है अश्विन का, तो बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। स्टिल बाय कर सकते हो बट रिस्क रहेगा, तो देख लेना, ठीक है। उसके अलावा अगर ट्राई करना चाहो तो जायसवाल, ठीक है, इनको बाय करो, Rohit, Virat, Ajinkya Rahane, if you think कि इनमें से कोई अच्छा करेगा उनको बाय कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि फ्लॉप होगा सेल कर दो, सेल कर दो सीधा सीधा, ठीक है। इसके अलावा अगर वेस्ट इंडीज में हम लोग चलते हैं तो यहाँ पे हम लोग किस प्लेयर को बाय या फिर सेल कर सकते हैं। कॉर्नवॉल का नाम नहीं है भाई, वरना तो मैं उनको बाय कर लेता, बट रकीम कॉर्नवॉल का यहाँ पे नाम देखने को मुझे नहीं मिल रहा है, तो मैं भी तो उनको बाय नहीं कर रहा हूँ, बट नहीं कर पाऊंगा ऑब्वियसली। सेल क्या कर सकते हो, थोड़ा सा ब्रेथवेट को सेल कर सकते हो, थोड़ा करना ज़्यादा मत करना बिकॉज बॉलिंग भी करेंगे। हाँ, ब्लैकवुड को थोड़ा सेल कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा रेमन रिपर को थोड़ा सा सेल कर सकते हो, तो ये कुछ प्लेयर्स को, और इवन केमार रोच को, बट पिच को देख लेना, बट अभी के लिए छोड़ दो। ये दो तीन प्लेयर्स को आप लोग सेल करने का रिस्क ले सकते हो। मुझे उतना कुछ यहाँ पे अच्छे नहीं लग रहे प्लेयर, तो मैं ज़्यादा रिकमेंड करूंगा नहीं। प्रीमियम मल्टीबैगर में जोशुदा सिल्वा है, क्रेग ब्रेथवेट है, अजिंक्य रहाणे, विराट कोहली है, शुभमन गिल है। मुझे लगता है यहाँ पे एक अच्छे पिक रहेंगे अजिंक्य रहाणे, जिनको ट्राई कर सकते हो, और उसके अलावा शुभमन गिल भी रहेंगे जिनको आप लोग इस मैच में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। बाकी तो फाइनल मैं आपको Telegram Channel पे अपडेट दे ही दूंगा।
तो दोस्तों ये जो आठ प्लेयर्स आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हो ये मैं अपने स्मॉल लीग के टीम में पिक कर चुका हूँ और ये आठ प्लेयर्स मेरी टीम में रहेंगे, यहाँ पे मैं कोई छेड़खानी नहीं करूँगा। अब लोग देखते हैं कि और तीन प्लेयर्स ऐसे कौन से हो सकते हैं जिनको हम लोग पिक कर सकते हैं, बट वो मोस्टली पिच पे ही डिपेंड रहने वाला है। तो विकेट कीपर सेक्शन में तीन विकेट कीपर्स मिलते हैं, एक जोशुआ सिल्वा एक मिलते हैं, एक ईशान किशन मिलते हैं, एक श्रीकर भरत मिलते हैं। और मुझे लग रहा है कि इन दोनों में से कौन खेल रहा है वो भी बहुत इंटरेस्टिंग चॉइस रहेगी। ईशान किशन खेलेंगे तो शायद से हम लोग ले लेंगे, बट अगर नहीं खेल रहे तो भरत और जोशुआ सिल्वा दोनों में से कोई एक लेना पड़ेगा। But for now I am going with Joshua Silva because थोड़ा सा बेटर खेल रहे हैं रिसेंट पास्ट में, बट uh, कैसा खेलेंगे देखने लायक बनेगा इस मैच में, ठीक है। बाकी आप भरत को भी ले सकते हो because wicket keeping के पॉइंट्स पॉइंट्स भी बहुत मैटर करेंगे। चलते बैटिंग सेक्शन में, ठीक है। विराट कोहली, शुभमन गिल, रोहित शर्मा, तीन इंडियन बैटर्स को मैं ले चुका हूँ, तीनों राइट हैंड बैटर्स है। अब इसके अलावा दो तीन इंटरेस्टिंग चॉइसेस है, इवन चार चॉइसेस अच्छी है, जैसे क्रेग ब्रैथवेट फॉर्म अच्छा नहीं बट बॉलिंग करते हैं, अजिंक्य रहाणे का फॉर्म अच्छा है, ये नोट करके चलना, और वेस्ट इंडीज में इनके स्टैट्स बहुत बढ़िया है। देन यशस्वी जायसवाल अच्छे फॉर्म से आ रहे हैं, ऑब्वियसली टेस्ट क्रिकेट में डेब्यू करेंगे बट इनको हल्के में मत लेना, डेब्यू में हंड्रेड लगा सकते हैं। एंड then टेगनारायण चंद्रपॉल, इनका भी फॉर्म बहुत अच्छा और ये बहुत अच्छे लग रहे हैं टेस्ट क्रिकेट में। तो ये जो चार प्लेयर्स है ये आपके लिए गेम चेंजर्स रहेंगे जिनको आप लोग ट्राई कर सकते हो, स्पेशली जायसवाल और टेगनारायण चंद्रपॉल। मैं अभी इस पॉइंट पे जायसवाल के साथ हूँ, तो मैंने इंडियन के इंडियन टॉप फोर को अपनी टीम में पिक कर लिया है। अब चलते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, जहाँ पे मैंने Jaddu obviously, Holder obviously, Ashwin obviously and then Cornwall को मैंने पिक किया हुआ है, हंड्रेड परसेंट खेलेंगे और यहाँ पे अच्छा भी कर सकते हैं। अक्षर पटेल के चांसेस नहीं है, रेमन रिपर खेलेंगे, वन डाउन आपको खेलते हुए दिखेंगे, कितनी बॉलिंग करेंगे कहना मुश्किल, बट मोस्टली आप इनको बैटर मान के चलो पिक कर सकते हो। फिर चलते बॉलिंग सेक्शन में, तो मोहम्मद सिराज को मैं ऑलरेडी पिक कर चुका हूँ। सिराज के अलावा आपके पास अलजरी जोसेफ, इनके पास पेस है, इनके पास विकेट टेकिंग एबिलिटी है, थोड़ी बहुत बैटिंग करते हैं। शार्दुल ठाकुर आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देंगे। रोज अगर इनके हिसाब से पिच है तो ये इंपॉर्टेंट पिक है, अगर पिच इनके हिसाब से नहीं है तो उतना इनका रोल रहेगा नहीं। गैब्रियल के पास पेस है बट स्टार्स अच्छे नहीं है। जोमेल ओरिकन एक अच्छे लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है। फिर बाकी इंडियन तीन पेसर्स, इनमें से तीनों में से कोई एक आपको खेलता हुआ दिखेगा। मोस्ट लाइकली उनादकट को खेलना चाहिए और चाहे तो ये लोग मुकेश कुमार के साथ भी जा सकते हैं इन प्लेस ऑफ शार्दुल ठाकुर, तो ये नोट करके चलना। उनाट इनमें से कोई भी खेले ना सॉलिड गेम चेंजर है, स्पेशली ये दोनों प्लेयर्स विकेट टेकर से रिसेंट फॉर्म अच्छा है, रेगुलर क्रिकेट खेल रहे हैं, टेस्ट क्रिकेट स्पेशली, तो इनका नोट करके चलना, ये सॉलिड गेम चेंजर इनमें से कोई भी खेले तो आप फाइनल प्लेयर इनमें से कोई भी ले सकते हो अगर आप लेना चाहते हो तो, कोई भी ले लो, ठीक है, इनमें से अगर कोई लेना चाहते हो तो, बट देखते कौन खेलेगा। बट फॉर टाइम बिंग हम लोग पिक करने वाले अल्जारी जोसेफ को, तो मैंने जोसेफ को पिक कर लिया और कुछ इस तरीके से बन गए मेरे ग्यारह प्लेयर्स। तो मैंने फाइनल तीन प्लेयर्स कौन से लिए, एक तो मैंने सिल्वा लिया यहाँ पे, फिर मैंने यहाँ पे जोसुदा सिल्वा लिया, माफ करना, जायसवाल को यहाँ पे मैंने लिया और यहाँ पे मैंने अलजारी जोसेफ को लिया। तो ये मैंने फाइनल तीन प्लेयर्स लिए, बट पिच बहुत मैटर करेगी, स्पिनर फ्रेंडली कंडीशंस रहेगी, तो हम लोग थोड़ा सा अलग अप्रोच ले सकते हैं। जोसेफ के जगह पर हम लोग को एक्स्ट्रा बैटर भी पिक कर सकते हैं, फिर ब्रेथवेट को पिक कर सकते हैं। अगर पेसर फ्रेंडली पिच निकलती है तो we will add one more pacer in our team, तो ये नोट करके चलना, ठीक है। बहुत सारे गेम चेंजेस रहेंगे स्पेशली बैटिंग सेक्शन में, वो थोड़ा नोट करके चलना, और बॉलिंग सेक्शन में इंडियन पेसर जहाँ पे गेम चेंजर्स बन सकते हैं।
बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी की। तो ऑप्शंस में है जड्डू, ऑप्शंस में अश्विन, ऑप्शंस में जेसन होल्डर, ठीक है। और फिर बैटिंग भाई साहब विराट है, रोहित है, गिल, आप इनमें से कोई भी कर सकते हो, इट्स अप टू यू. जो भी आपको लग रहा है कि इनमें से जो भी अच्छा करेगा आप सीधा कर दो vice captain captain, it's up to you, आपकी चॉइस रहेगी। मैं क्या करूँ, मैं पर्सनली जड्डू के यहाँ पे कैप्टन से दे रहा हूँ, तो ये हो गए मेरे कैप्टन। वाइस कैप्टन में थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, अश्विन के साथ जाऊँ, बट पिच कैसी है, पिच अगर स्पिनर फ्रेंडली है तो मैं कर दूंगा, पिच उतनी ज़्यादा स्पिनर फ्रेंडली नहीं है तो शायद मैं ना करूँ। क्या हम होल्डर के साथ चले जाए, प्रॉपर बॉलिंग प्रॉपर बैटिंग अच्छे पिक रहेंगे, बट रिसेंट फॉर्म उतना बहुत अच्छा रहा नहीं है बॉलिंग बैटिंग के साथ, वो भी नोट करके चलना। फिर बैटिंग में अगर जाना चाहो विराट, रोहित, गिल ये भी अच्छे पिक्स है, बट थोड़ा डर लगता है बैटर को वाइस कैप्टन या फिर कैप्टन करना, स्पेशली टेस्ट क्रिकेट में, बिकॉज यार एक विकेट मतलब बात खत्म है, एक अच्छा बॉल विकेट गई बात खत्म, और कुछ कंट्रीब्यूट बंदा नहीं कर पाएगा। ऑलराउंडर का क्या होता है, बैटिंग में ना आप फ्लॉप हो तो बॉलिंग से पॉइंट दे देगा, बॉलिंग में फ्लॉप हो बैटिंग से पॉइंट देता है, तो कहीं ना कहीं से पॉइंट्स आ ही जाते हैं, ठीक है। दैट्स वाई जड्डू को मैं कैप्टनसी और अभी के लिए होल्डर को वाइस कैप्टनसी कर रहा हूँ, बट हाँ पिच बहुत मैटर करेगी, अगर अश्विन के लायक पिच है तो मैं अश्विन को वाइस कैप्टनसी दे दूंगा। बाकी ये चार सॉलिड बैटर्स है, जायसवाल आपके ग्रैंड लीग कैप्टन होने चाहिए, ये नोट करके चलना। इवन जो मोहम्मद सिराज आपके ग्रैंड लीग कैप्टन होने चाहिए। बाकी फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे मिलेगी, ये टेलीग्राम ये फाइनल टीम नहीं है, पिच बहुत मैटर करेगी, पिच के अकॉर्डिंग हम चेंजेस करेंगे। फाइनल टीम Telegram Channel पे मैं अपडेट कर दूंगा, तो Telegram Channel से जरूर ज्वाइन हो जाओ। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। Thank you so much guys for watching.